नमर्शिकार आप देख रहे हैं खबर चौराहाज जैपुर किसिंग को प्यार जाहिर करने के कई तरीकों में से एक माना जाता है इसके कई तरीके होते हैं जिसे कबल फिलिंग्स के मताबिक चुनता और अपनाता नजर आता है इसे कई बार इंटिमिसी के शुरुआद भी मानते हैं इसके पीछे की भावना के कारण और फिजिकल अफेक्शन का पब्लिक डिस्पले का दूसरों को असाज कर देना ऐसे कई स्थान है जहाँ पर आज भी पब्लिक किसिंग को स्विकार नहीं किया जा सकता यानि कि आप उन जगहों पर पब्लिक में किसिंग नहीं कर सकते इतना ही नहीं बलकि कुछ जगह तो इसके लिए बकाइदा नियम तक बना रखे हैं जिने तोड़ने पर सजा होती है किसिंग से जुड़ी ऐसी ही कुछ रोचक बाते आपके लेकर आएं जो आपको हैरान कर देंगी वीडियो के आखिर तक बने रहे हैं और ऐसी और वीडियो के लिए हमें लाइक और सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दें आम तोर पर कपल 12 सेकंड तक किस करते हैं वही 1980 के दौरान ये डूरेशन काफी कम थी उस दौरान के कपल सिर्फ 5.5 सेकंड में ही एक दूसरे से किस करके दूर हो जाया करते थे हाला कि ये डेटा किस ने निकाला और कहां से आया इस बारे में जरा कम ही पुखता जानकारी है दुनिया भर में किस को लेकर लोगों की अलग-अलग सोच है और उसी के आधार पर इसका मतलब निकाला जाता है कहीं पर फर्स्ट या फिर शुरुआती किस एक दूसरे के लिए अफेक्शन दिखाने का तरीका होता है वहीं पर कहीं ये रिलेशन्शिप अगली स्टेज पर जाने के लिए पहला कदम होता है कहा जाता है कि जापान में दो लोग जब किस करते हैं तो वो फिजिकल इंटिमेसी की चाह रखते हैं एक स्टेडी में किसिंग पर कई अध्यन किये गए हैं इन मेंसे कुछ मेंसे ये सामने आया है कि लोग किस करते वक्त किस ओर सबसे ज़्यादा सर जुकाते हैं रिसर्च के अनुसार किसिंग के समय हर तीन में से दो व्यक्ती सर को दाई और जुकाता है अब जानते हैं एक अजीबो गरीब नियम USA यानि कि अमेरिका के मिशिगन में रविवार को महीला को पब्लिक प्लेस पर किस करना मना है इसकी वज़े ये है कि संडे को प्रेयर कर दिन माना जाता है ऐसे में इसे मॉरली रॉंग यानि कि गलत माना जाता है हाला कि अगर इंटरनेट खंगा लेंगे तो खुद यहां रहने वाले लोग इस बात को लेकर काफी हैरानी जताते हैं क्योंकि उन्होंने कभी इस बारे में नहीं सुना इंटरनेट पर कई लोगों ने बताया कि ये सब बाते सदियों पहले हुआ करती थी आपको हमारा यी वीडियो और यी जानकारी कैसी लगी ऐसी ही और जानकारियों के लिए जुड़े रहिए खबर चौराहा जैपुर के इस चैनल से हमें सब्सक्राइब और लाइक फॉलो ज़रूर करें